जय किसान जय विज्ञान आगे देखे किसान में जय आगे अब विज्ञान है आगे देखे किसान में जय देश बथाना है अच्छे दिल आए है गाउ में कुश या लाए है तो बच पहाँ विख्यान का जमाना है, विख्यान का जमाना है, जै किसान, जै विख्यान हमारी देश की आधी से ज्यादा अबादी के रोजगार का जरिया खेती है खेती को बढ़ावा देने के लिए किसानों को विबिन प्रकार की सहुलतें और प्रोस्तलाहन है अर्मदान की अनेक स्की में सरकार द्वारा चराई जा रही है पर हम तो फिर भी खेती में बगते घाटे के कारण किसानों के बच्चे खेती से अपना मूँ मोड रहे हैं क्योंकि कम पढ़े और गरीब किसान आज भी नई तकनीक की जानकारी से कोसों दूर हैं हमारी ज्यादातर फचलों की प्रती एकड़ उपजि अन्य देशों के मकाबले कम हैं करण ज्यादातर किसानों के काम करने के तरीके सथियों पुराने हैं आम किसानों को आउश्च जानकारी नहोने से वे नई दौर के बदलावों से वाकिफ ही नहीं हैं पुराने तरीके अपनाने से उनका वक्त, मेहनत और धन बरबाद होता है नई टकनीक नापनाने से उनकी लागत ज्यादा आती है और उपज कम होती है नतीज़तन उपज की गौनवत्ता हल्की रहती है और कमाई कम होती है प्रस्तुत कारिक्रम जय किसान जय विज्ञान के मात्यम से किसानों को आधुनिक वैज्ञानिक खेती, खाद, पीज, दवा, मशीर, कर्स, अंदान, किसान मेलों और प्रगरशील किसानों की जानकारी दिजाएगी प्रयोक्षाला से खेत टक, टिश्यू कल्चर तक्नीक 21 सदी को जय व प्रोध्योगी की विकास की सदी के रूप में देखा जा रहा है जिसका भी प्रय है प्रोध्योगी की का उन विकास जो देश की सामाजी केवं आर्थिक उन्नति में सहयक्षित हो सकता है केले की उपज बढ़ाने में जैव प्रोध्यूगी की द्वारा विकसित टिशू कल्चर तक्नीक एक एहम भूमिका निभा रही है अत्याधुनिक नियंक्रिट एवं रोगान मुक्त दर्शा में परक्ष्णली में पौध का सूक्ष्म अंग या कोशिका लेकर प्रवर्धन करदे की प्रक्रिया को टिशू कल्चर गहा जाता है इस तक्नीक से रोग रहित पौधों का उत्पादन किया जाता है इस आधुनिक वैग्यानिक चिशू कल्चर विधी द्वारा एक एक्स प्लांट से अंगिनत पौधों को उत्पन्द किया जाता है हलसुरूप हजारों नए पौधों को उत्पन्द करने के लिए बीजहेत बहुत कम स्टॉप में पौधों की आउश्रक्ता पड़ती है चिशू कल्चर विधी तेजी से गौन सोक्षम प्रवर्धन का प्रारूपित गौन है इसके द्वारा अन्य किसी विधी की तुल्या में कम समय में अधिक संख्या में प्रारूपी पौधों के सम रूप को उत्पन्द किया जाना संभव हो सका है केला भारत का एक महत्पून फल है जो पूरे वर्ष उपलब ज़ रहता है देश में फसलों के कुल क्षेत्र फल में 20 प्रचिशत हिस्सा केले की उपच्का है इसी दिए किसान अगर आधुनिक चिशू कल्चर से केले की पौध लगाएंगे तो अधिक मुनाफ़ा कमा सकते हैं कम समय में अधिक अधिक लाब प्राप्त करने की उप्देशे से सरकार क्रिशिवयग्यानिक प्रियोक शालाओं एवं उध्यान विभाग द्वारा चिशू कल्चर तक्नीक से उथपादित केले की पौध किसानों को उपलप्त करा रही है जिससे कम ख्रेट रफल में अधिक उत्पादन करके किसान सम्रद्ध हो सके नई तक्नीक छोटा पौली हाउस बड़ा फाइदा पौली हाउस उत्पादन सुरक्षित खेती की एक उप्युक्त और लापकारी तक्नीक है इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि किसी भी तरह के मौसम में इसके अंदर सुविधा नुसार तापमान रखा जा सकता है फूलों और बे मौसम की सबजियों के लिए उप्युक्त तापमान की आउशक्ता पड़ती है पॉली ग्रीन हाउस की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके अंदर फसल का कीटों, पाले, आंधी, रेतीली हवाओं और तेज धूब जैसी खुद्रटी दिक्तों से बजाओ किया जा सकता है साथ ही इसमें पानी की भी कम जरूरत पड़ती है क्योंकि प्लास्टिक की शीट पानी को भाब बनने से रोपती है इसलिए इस तकनीक से कम जमीन से लाखों रुपए कमाए जा सकते है इसी कारण आजकल विभिन प्रकार के ग्रीन हाउस, पंक्ती आवरन, लो टनिल्स आदी संदक्षित आवरन के रूप में बहुतायच से ब्रियोग में किया जाने लगे है पहले की परंपरागत ग्लास हाउस का स्ठान अब पॉली ग्रीन हाउसे जने ले लिया है क्योंकि ये वजन में हलके, उप्योग में आसान, पत्थर, बर्फ, अवरोधी और ग्लास हाउस से अपेक्षा ख्रिट सस्ते पड़ते हैं तीन वर्षों के उदबादन से इसकी लागत से अधिक लाब किसान को प्राप्थ हो जाता है आएए आज हम आपकी मुलाखात प्रगतशील किसान जनाब मयुक दीन से कराते हैं जो अपने पॉली हाउस में जरबेरा की फसल तयार करके लाब कमा रहे हैं किसानों से होंगे सवाल देंगे सटीक जवाब तो जीतेंगे किसान कब किसानों का खुला मंच नजर रहेगी कृशी वैज्यानिकों की देखिए किसान प्रश्ण मंच कुरुवार रात दस बजे मैंने लखनोव जाले चलेल भी करने के बाद कुछ नया करने का समचा कि कि किसी नए छेत्र में जाएं तो मैंने फूलों की खेती शुरुवात कि पहले मैंने ट्रडिशनल में खेती काता था जिससे मुझे लाब अच्छा नहीं मिलता था हमें सब परिशानिये रहती थी फिर मैंने दो हजार में फूलों की खेती शुरुवात कि और पहले मैंने सबसे पहले ग्रड़ की खेती से शुरुवात कि उसमें मुझे जो हमाई और फसलें थी टेडिशनल फसलें उससे कई गुना आधी अच्छा लाप राफ हुआ फिर पूलों की खेती में कुछ और नया किया जा है फिर मैंने 2009 में उध्यान विभाक्ष की मदद से मैंने एक पाली हाउस बनाया एक हजार वर्ग मीटा का और उसमें जर्वेरा केती शुरुवात कि हमाई जो टेडिशनल खेती है एक एकर में अगर हम धान गेहू करते हैं तो म यह आनने फसलों से कई गुना अथिक ज्यादा है और रही लागत की बाद तो लागत तो सिफ एक बार लगती है और यह हमें लांग टाइम यह पंदा वी साल तक यहां इस्टकर चलता रहता है और प्लांटिंग भी हमें हर साल नहीं करने प्रती एक बार कर दियरू चार सा जर्वेरा की खेती को देखने के लिए हमाये पुरे देर से लगबाग डेली जह है दस से पंदा किसान पर दिन हमाये फार्म पे आते हैं विजिट करते हैं और केती देखते हैं उसके बारे में जानकारी हांसिल करते हैं और मुझ से ही काफी लोग परभावित होकर अब इस समय करीब बंदा से 20 वाली हाउद लग चुके हैं जिसमें जर्वेरा की खेती की जा रही है फूलों की खेती में मुझे काफी सम्मान भी मिला है जिसमें मुझे गुजरात सरकार ने वाइबरन गुजरात में बेश पार्मर रवार्ड दिया था जो उस समय के तत्कालीन मु पूशकार मिले हैं खुलों कि खेती के लिए अपने जिवा मां कि हौन हिनोफ्री के तलाऊ से दूर जा रहे हैं उनके लिए उर्वेरा अपने गाउं में भी रोजकास तला से तो एक बॉली हाउस में खेती जो एक अच्छा उतार है जिसमें वो अधिक लाप कमा सकते हैं नियुन्तम एक हजार वर्ग मीटर का पॉली ग्रीन हाउस बनाने पर ही सरकार द्वारा अंदान दिया जाता था, जिसकी अधिक लागत के कारण छोटे किसान इसका लाभ नहीं ले पाते थे, परन्तु अब गाओं या शहर कहीं भी नियुन्तम पांच सो वर्ग मीटर और नेशनल हार्टिकल्चर मिशन के अंतरगत पॉली हाउस तैयार करने की आवर्शिक जानकारी किसान प्रादेशिक क्रशिया उद्ध्यान विभाग से प्राप्त कर सकते हैं क्रशि विविधी करण गुलाब की व्यावसाई खेती फूरों का राजा गुलाब खुश्बू और रंगों की विभन्ताओं से देश धर्म जाति से उपर सबका मनमू होता है इसकी महत्ता केवल सौंदर बोध तक ही सीमितन होकर आर्थिक स्टर पर भी उच है फूरों से आसवेट गुलाब का तेल यानि रूह गुलाब अंतर राष्ट्री सुगंद बाजार में अच्छी दड़ से बिखता है इसलिए किसान भाईयों की आर्थिक स्टर के सुधार के लिए गुलाब की खेटी पर सरकार द्वारा जो चाहन राष्ट्र प्रदान की जाती है आज हम आपको मिलवाते हैं श्री गया प्रसाद मौदे से जो गुलाब की खेटी करके उससे ताजे चुने हुए फूलों के जल आसवन से गुलाब जल भी तयार करते हैं हमारे हम पहले हमारे बाबा पिताजी जो है गेहु धान की खेटी करते थे जिसमें की आपने कम थी प्राफित कम था इसलिए हमको धीरे धीर समझ में आ कि गुलाब फूलों की खेटी की जा तो हमने गुलाब की खेटी सुरू कर दी इसकी तक्निकी जानकारी मुझको उद्यार निवाज से मिलती है, मेरे पास 40 लीगे खेती है, जिसमें 15 लीगे में गुलाव की खेती करता हूं, इसके अपने ही प्लांट से हमको पेंड़ी पौट भी तैयार कर लेते हैं, और इसकी पुर्णी करनी परती है, एक साल के बाद पर नुबर में कटारी छटारी हो जाती है, और उकी गुलाई उगयरा करके फिर खात पानी देते हैं, जाई से तीन महीने के बाद फिर से फ्रावरिम चालू हो जाती है, इस ताइम इसमें फ्रावरिम बहुत ही ब्यस्त चल रही है, बहुत ही बढ़िया है जिसमें 5-6 लाग खट निकल लाता है पांचे लाद सुद्र प्राफिर बढ़ जाता है और जो गुलाब जल बनाने की ब्राइची है उससे अत्रीक चलाब गुलाब जल से हो जाता है नूर यहां ब्राइची एक हमारे पाइप लगी हुई, जिससे कि हम गुलाब जल बनाते हैं, और आस्मा निकारी टोटल इस्टील पे आधारित है, उसमें हम गुलाब जल बनाते हैं, और हमारा गुलाब जल ठोक में भीविग जाता है, जो की देर सो दोसो रुपय पर लिट बागी फुट्चर में पाइकिंग करके बेचते हैं, दस एमेल, फैस्टीस एमेल, पचास एमेल, सो एमेल, दोसो एमेल में, हर क्वाल्टी से अच्छा गुलाग जल हमारे पास बन चाहिए। उपलब्धि प्रगजशीर किसान रामसरण वर्मा अपने गाउं ही नहीं, बलकि प्रगजशीर किसानों को तरकी की राह दिखाने वाले प्रगजशीर किसान रामसरण वर्मा ने वैग्जानिक खेती को अपना कर, ना केवल अपनी गरीबी को दूर किया, बलकि अप गाउं के दूसरे किसानों को भी आदुनिक खेती के तोर त प्रिशी दर्शन का ये सफर किसान चैनल के साथ सोंबार से शुक्रवार शाम पाँच बचके 30 मिनट पर 25 साल पहले मैट्रिक पास राम सरन के पास 6 एकड़ खेत, कच्चा पक्का मकान और एक साइकल और पारंपरिक खेती से सालाना 10,000 रुपए से कम किया मदिनी थी पहले तो हम गन्ना गेहूं धान की खेती करते थे 1990 में हमने टिसू कल्चर केले की खेती शुरू की जिसमें हमने 40,000 रुपया खर्च करके करीब एक लाग से सवाव लाग का सुद्ध लाप कमाया फिर हमने धिरे धिरे करके इसको बढ़ाते गए आज हम केले की खेती 60 से 70 एकड खेती कर रहे हैं एक एकड केले की खेती पर करीब 1,000,000 रुपया खर्च आ रहा है दूसरी चीज है कि यह हमारी 13 महिने की फसल है इसको हम जूलाई में लगाते हैं 12 सो पॉधे एक एकड में लगाते हैं और इसको लगा करके धी करीब 13 से 14 महिने में फसल तेयार होती है यदि हम एक लाग रुपया खर्च निकाल दें तो करीब धाई से तीन लाग रुपया आपको एक एकड़ खेला से हमें सुधला मिलता है ऐसे हम करीब 70-rekड केला की खेती कर रहे हैं किले की खेती हम ने 75 अकड़ की इसके बाद हम लेगे फ़सल चक और प्रनाया कि केला कट करके हम क्या लगाएं तो ज़्यादा पैदावार हो केला काट करके हम आलू लगाते हैं आम किसान एक बात ये करते हैं कि बचार हो जो जो ही डाला खाण उही डाली और थोड़ा सा दूरी बढ़ा दी पहुत की संख्या तैक कर दे हम ने बद्थीस हजार टूक्डे हम लम शम एक-एकड में लगाते हैं लेकिन बीच के जो साइज हो 40-50 गराम का ही रखते हैं उसको 8-9 इंच ही गहराई में बहुत हैं इससे हमारी पैदावार करीब 30% बढ़ गई और जो हमको वोतपादन 250-260 कुंटल पर एकड़ आलू का प्राप्त हो रहा है आलू की खेती हम 30-35 एकड़ पर कर रहे हैं केला का तके पर अलू खोद करके हम rebel i嘛 लगाते हैं टी स्थान में टैयार करते हैं वे सही हुबहु पौधा रहता है चला कंडिसें आदस और पर्णों को देने लगता है इसको हम लगाते हैं और इससे एक चाहिँई पैदन हमको मिलता है करीब 6-7 किलो इसको कुंटल में कर दें तो इस पर खर्चा लेवर मैजूरी बीज तार सहारा देना सपूर्ट देना यह सब लिया जाए तो करीब एक लाग रुपे के आसपार इसमें भी खर्च आ जाता है जो हम कर रहे हैं इसमें करीब 60-70 आदमी पर जिन काम करते हैं और वर्थ में 25-30,000 आदमें को रोजगार मिल रहा है हमारे फारम पर 45-50 किसान घूमने के लिए आते हैं तो हमने क्या किया एक किसी सलाह के इंदर बना के लिए सरकार ने भी उन्हें अने पुरसकार दे कर समाने किया अपने जीवन में ये उपलब्र प्राप्त करने वाले प्रगतशील अनवेशक किसान हैं श्री राम सरन वर्मा जानकारी फस्ल की खुशाल करे सर्सों की खेती गेहू धान के फस्ल चक्र ने किसानों की लागत बढ़ाने के साथ मुनाफ़ा घटा दिया है वहीं खर पत्वार के निवारन में ही काफी पैसा खर्च हो रहा है किसान भाईयों पिछले दो वर्षों में सर्सों की खेती में ज्यादा मुनाफ़ा दिखा गया है मुनाफ़ा बढ़ाने के लिए अब खेती की लागत कम करने के तरीके अपनाने पड़ेंगे ऐसे में सर्सों की खेती आपके लिए लाबकारी सिद्ध हो रही है क्योंकि फसल की उचित कीमत तो मिलती ही है साथ ही राष्टी खादे तेलों की और शक्ता की पूर्द भी हो रही है इसके लावा सरसों की खेटी कम लागत वाली फसल है इसे शून लागत वाली खेटी माना जाता है एक हेक्टियर में खेती के लिए बीज तीन से चार सो रुपे तक में आ जाता है इसके अलावा जिताई बुगाई के बाद कोई खर्च नहीं होता फसल को एक बड़ साथ मिल जाए तो पानी का जन्जट भी खतम हो जाता है किसान भाई सरसों को गेहूं की खेती के साथ मिश्रित फसल के रूप में भी लगा सकते हैं अभी भी देश में भारी तादाद में खाज तेल विदेशों से मंगाना पड़ता है लेहादा सर्सों की खेती से अभी काफी समय तक किसान भाई अच्छी आमदनी प्राप्ट कर सकते हैं यो तो हर किसान पूरी मेहनत से खेती करता है पर ऐसे लोग कम होते हैं जो पूरी शिद्दत से काम में डूट जाते हैं और फिर अंतरजाश्टी इस्तर पर अपने देश और अपने प्रदेश का नाम रोशन कर बन जाते हैं समाज के लिए प्रकाश स्थम्ब हमारे आज के कारिक्रम के प्रकाशिस ठंब है किसानों के लिए एक मिसाल प्रजेशी ही नहीं वरन देश की गौरो पग्मफी हाजी कलिम उल्ला खान इन्होंने तीन सो से भी अधिक आम की गस्में एक ही पेर पर उगा कर विश्व की इर्थबान स्थापित किया है बारस सरकार द्वारा पद्मफी और उत्तरपदेश सरकार द्वारा उद्ध्यान पंडित की उपादिस से विभूशित हाजी साहथ को देश विदेश से तीन सो से भी अधिक पुरसकार प्राप सुचके हैं आईए मिलते हैं हमारे आज की कार्ड़ेट्रम के प्रकार सिस्टम पद्मफी हाजी कलिए उल्ला खान से तीन सो से जादा अलग-अलग किस्टम के आम एकी पहल में होते हैं और हर आमकास की सूरत ही अलग नहीं है खुच्दू भी अलग है मज़ा भी अलग है आज इतनी बड़ी दुनिया में हम सब इनसान हैं और उसको अलग-अलग किस्म से अलग-अलग कबीलों में हमने आपने समझे बांट रखा है यह पेल सही मानों में उन लोगों के लिए है जो अपने वहां बम और रहे हैं तो अगर यह दोके से किसी वज़े से अपने आप चल गए तो क्या होगा यह पेल भी है बाग भी है और आमों का दुनिया का कालिग भी है जित्ते भी किसान भाई एक आम के पेल में करी किसम का आम चाहते हैं वो हमसे आके मिलें अगर वो हमसे मिल लेंगे तो उनको कम महनत में जादा चीज़ मिल जाएगी क्योंकि किसी के तजर्वे से अगर फायदा उठा लिया जाए वो जादा नफ़े की बात होती पर्मश्री हाजी कलिमुला खान का परिवाद पिछले देर सो वर्षों से आम उत्पादन में सलगन है यहाजी साहब की महनत और लगन का ही नतीज़ा है कि उन्होंने आम को खास बना दिया है किसान भायों आपके इस प्रियकारिक्रम जै किसान जै विज्ञान के अगले एपिसोड में हम फिर लेकर आएंगे आपके लिए धेर साधी कृष्विता समंदी ज्ञान वर्थक जानकारिया इसी समय इसी चैनल पर देखना न भूलिएगा हमें आपका इंतिजार रहेगा जै हिंद, जै जवान, जै किसान, जै विज्ञान झाल झाल झाल